Hello dosto aaj is video main hum jaanege बॉलीवुड सुपरस्टार mithun chakraborty के डबल रोल मूवी की लिस्ट। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल में नए हो तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि हम जानेंगे mithun chakraborty के डबल रोल मूवी की लिस्ट। सो दोस्तों, mithun da की अगर डबल रोल मूवी की लिस्ट की अगर मैं बात करूँ तो टोटल 18 मूवी आई है जो डबल रोल मूवी है, तो वो सभी मूवी की लिस्ट हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। नंबर 1, Taxi Chor. ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 29 August 1980 में। इस फिल्म में जो रोल था वो था Twin Brothers का और इस फिल्म का जो बजट था वो था 1 करोड़। नंबर 2, आमने सामने। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 29 जनवरी 1982 में और इस फिल्म में जो रोल था वो था गोपी एंड जॉनी नाम के दो किरदार दिखाए गए थे। इस फिल्म का जो बजट है वो है 1.4 करोड़। नंबर 3, कसम पैदा करने वाले की। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 23 नवंबर 1984 में। इस फिल्म में जो रोल था वो था फादर एंड सन का रोल इस फिल्म में mithun chakraborty ने निभाया था। नंबर 4, रक्त बंधन। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 22 जून 1984 में और इस फिल्म में जो किरदार था वो था Twin Brothers का। एक का नाम था चंदन और एक का नाम था त्रिशूल सिंह। इस फिल्म का बजट था 2 करोड़। नंबर 5, परम धर्म। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 13 नवंबर 1987 में और इस फिल्म में जो भी रोल था फादर एंड सन का रोल इसमें भी mithun chakraborty ने निभाया था। इस फिल्म का जो बजट था वो था 3.5 करोड़। नंबर 6, लड़ाई। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 3 नवंबर 1989 में और इस फिल्म में भी जो रोल निभाया था वो था फादर एंड सन का। सो फ्रेंड्स, mithun chakraborty ने इसमें भी फादर एंड सन का किरदार निभाया था और इस फिल्म का जो बजट था वो था 4 करोड़। नंबर 7, पाप की कमाई। पाप की कमाई फिल्म रिलीज़ हुई थी 31 अगस्त 1990 में और इस फिल्म में जो रोल था mithun chakraborty का वो था एक इंस्पेक्टर का रोल था और एक क्रिमिनल का रोल था। और फ्रेंड्स, इस फिल्म का जो बजट था वो था 5 करोड़। नंबर 8, गुनाहों का देवता। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 6 जुलाई 1990 में और mithun chakraborty में इसमें जो डबल रोल था वो था एक एडवोकेट फादर और इसमें एक इंस्पेक्टर सन का किरदार निभाया था। सो फ्रेंड्स, इस फिल्म का जो बजट था वो था 6 करोड़।
नंबर नाइन स्वर्ग यहाँ नर्क यहाँ, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 2 अगस्त 1991 में। इस फिल्म में जो mithun chakraborty का जो रोल था वो था एक था फादर का रोल और एक था सन का रोल। सो फ्रेंड्स, इस फिल्म का जो बजट था वो था 2.5 करोड़। नंबर 10 परदेसी, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 20 अगस्त 1993 में और इस फिल्म में mithun chakraborty का जो रोल था वो था एक विलेजर का रोल था और एक सिटी क्रिमिनल का रोल था। इस फिल्म का जो बजट था वो था 2 करोड़। नंबर 11 परमात्मा, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 15 अप्रैल 1994 में और इस फिल्म में mithun chakraborty ने ब्रदर्स का रोल निभाया था। तो दो ब्रदर इस फिल्म में दिखाए गए थे। इस फिल्म की बजट की बात करूँ तो इस फिल्म का जो बजट था वो था 3 करोड़। नंबर 12 जल्लाद, जल्लाद फिल्म रिलीज़ हुई थी 15 सितंबर 1995 में और इस फिल्म में जो mithun chakraborty का जो किरदार बताया गया था वो था फादर एंड सन का। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं जल्लाद फिल्म बहुत ही बढ़िया फिल्म है। इस फिल्म के लिए mithun chakraborty को Filmfare award for best villain का अवार्ड मिला था। तो फ्रेंड्स, मेरे फिल्म फेयर अवार्ड की विलन की mithun chakraborty जितने भी फिल्म फेयर अवार्ड है वो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको बता दूं जल्लाद फिल्म का बजट था 3 करोड़ और इस फिल्म का जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन था वो 8 करोड़ था। नंबर 13 रंगबाज, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 1996 में और इंटरेस्टिंग बात यह है कि mithun chakraborty ने इस फिल्म में ट्रिपल रोल का किरदार निभाया था और इस फिल्म का जो बजट था वो था 4 करोड़। नंबर 14 मूवी थी हत्यारा, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 5 जून 1998 में और इस फिल्म में जो mithun chakraborty का जो किरदार था वो था हैंडीकैप्ड एडवोकेट और उनका एक ब्रदर बताया गया था। इस फिल्म की बजट की बात करूँ तो इस फिल्म का जो बजट था वो था 2 करोड़। नंबर 15 हीरालाल पन्नालाल, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 22 अक्टूबर 1999 में और फ्रेंड्स, हीरालाल पन्नालाल फिल्म की अगर बात करूँ तो इस फिल्म में Twin Brothers दिखाए गए हैं। और फ्रेंड्स, इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें mithun da के 2 किरदार थे और जॉनी लीवर के 2 किरदार थे और ये फिल्म कॉमेडी से भरपूर है। क्या आपने ये फिल्म देखी है? ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताएगा। और फ्रेंड्स, हीरालाल पन्नालाल फिल्म की बजट की बात करूँ तो ये इस फिल्म का जो बजट था वो था 1.5 करोड़। नंबर 16 कैदी, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 3 मई 2002 के साल में और कैदी फिल्म में mithun chakraborty का जो किरदार था वो था एक इंस्पेक्टर का और एक किरदार था क्रिमिनल का। और फ्रेंड्स, कैदी फिल्म की बजट की बात करूँ तो 4.5 करोड़ कैदी फिल्म की बजट थी।
नंबर सत्रह, मवाली नंबर वन। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 2002 के साल में और फ्रेंड्स इस फिल्म में mithun chakraborty का जो किरदार था वो Twin Brothers का था। और फ्रेंड्स mithun chakraborty की मवाली नंबर वन फिल्म की जो बजट की बात करूँ तो इस फिल्म का बजट था 2.5 करोड़। नंबर अठारह, गौतम गोविंदा। ये फिल्म रिलीज़ हुई थी 11 अक्टूबर 2002 के साल में और फ्रेंड्स गौतम गोविंदा में mithun chakraborty का जो किरदार था वो था, एक का नाम था गौतम और एक का नाम था गोविंदा। तो फ्रेंड्स गौतम गोविंदा फिल्म की जब बजट की बात करें तो ये फिल्म का जो बजट था वो था 3.5 करोड़। और फ्रेंड्स एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊँ तो टोटल अठारह मूवी आई है अब तक mithun chakraborty की डबल रोल मूवी अगर देखें तो। और 2002 के साल में टोटल तीन फिल्में रिलीज़ हुई थी mithun chakraborty की जो डबल रोल किरदार में mithun chakraborty दिखे हैं। एक फिल्म है कैदी, मवाली नंबर वन, गौतम गोविंदा। तो फ्रेंड्स ये तीन फिल्में हैं जो 2002 के साल में आई थी जिसमें mithun chakraborty के डबल रोल किरदार दिखे थे। सो फ्रेंड्स mithun chakraborty की अगर मैं बात करूँ तो टोटल अठारह फिल्म ये लिस्ट मैंने आपको बताई है जिसमें डबल रोल किरदार निभाया है। एक है Taxi Chor, आमने सामने, कसम पैदा करने वाले की, रक्तबंधन, परम धर्म, लड़ाई, पाप की कमाई, गुनाहों का देवता, स्वर्ग यहाँ नर्क यहाँ, परदेसी, परमात्मा, जल्लाद, रंगबाज, हत्यारा, हीरालाल पन्नालाल, कैदी, मवाली number one, Gautam Govinda. So friends ये है टोटल अठारह फिल्म जिसमें mithun chakraborty ने डबल रोल किरदार निभाया है। और फ्रेंड्स mithun da के नेशनल अवार्ड और फिल्मफेयर अवार्ड के बारे में मैंने वीडियोस बनाए हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी और ऊपर आई बटन पे भी आपको लिंक मिल जाएगी, तो वहां जाके वो वीडियोस देख सकते हैं mithun da की फिल्मफेयर अवार्ड और नेशनल अवार्ड के बारे में। और फ्रेंड्स आपकी mithun da की इन फिल्मों में से कौन सी मूवी आपकी फेवरेट है ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइए। सो फ्रेंड्स mithun da बहुत ही बढ़िया एक्टर है, बहुत ही बढ़िया डांसर है और बंगाली में भी mithun da की बहुत ही बढ़िया बढ़िया फिल्म्स रिलीज़ होती है। तो क्या आप mithun da के फेवरेट, आपके फेवरेट हीरो है mithun da, तो ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा। और ये अठारह मूवी में से mithun da की आपकी फेवरेट मूवी कौन सी है ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड्स mithun da की अगर कोई और मूवी भी आपकी फेवरेट है तो कमेंट करके ज़रूर से बताएगा, क्योंकि mithun da की बहुत ही बढ़िया बढ़िया मूवीज़ हमें देखने को मिली है एटीज़ में, नाइन्टीज़ में और 2000 के साल में, और अभी भी mithun da की फिल्म्स कंटिन्यू आ रही है।
बॉलीवुड सुपरस्टार mithun chakraborty के बारे में और भी इंटरेस्टिंग न्यूज़ इस चैनल में आपको मिलती रहेंगी। ओके, तो फ्रेंड्स इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप mithun da के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर से शेयर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ mithun da के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं और भी तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। सो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजिएगा और मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ में, तब तक के लिए गुड बाय।